हेलो फ्रेंड्स, तो भाई देख सकते हो आज हम लोग देखने वाले क्लास 12th Chemistry की बहुत ज़्यादा ही महत्वपूर्ण अभिक्रिया है, क्या होता है जब वाली, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा ही Important Reaction है, हर साल आपकी पूछी जाती है, ठीक है। ऐसी रिएक्शन देखेंगे जो कि आपके 4 मार्च के Paper में आ सकती है, ठीक है। तो हर साल ये रिएक्शन पूछी जाती है, तो भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट है boardexam2023 के लिए, ठीक है। तो प्लीज़ यार वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, एकदम आसानी से इन रिएक्शन को हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलो बात करते हैं, बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग इन रिएक्शंस को देखते हैं, ठीक है। तो एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो अगली रे-, आपकी रिएक्शन क्या है, फॉर्मेल्डिहाइड को सांद्र अमोनिया के साथ अपक्रिया करते हैं तो क्या होता है जब, ठीक है। वही मतलब क्या होता है जब फॉर्मेल्डिहाइड की अपक्रिया सांद्र अमोनिया से होती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो फॉर्मेल्डिहाइड का फॉर्मूला होता है एच सी एच ओ। अब अमोनिया से क्रिया करनी है, अमोनिया तो पता है एन एच थ्री होता है। अगर बात करें इस फॉर्मेल्डिहाइड को हम लोग सी एच टू ओ भी लिख सकते हैं, क्योंकि एक कार्बन दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन, ठीक है। अब हमें यूरोट्रोपिन बनता है इससे। देखो जब फॉर्मेल्डिहाइड अमोनिया से क्रिया करता है तो यहाँ से सी एच टू का होल सिक्स और चार नाइट्रोजन एन फोर निकल जाता है और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर सिक्स एच टू ओ बाहर निकल जाता है। तो फॉर्मेल्डिहाइड अमोनिया से क्रिया करके यूरोट्रोपिन बनाता है, ठीक है। तो यही होती है आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट, हर साल पूछी जाती है, तो तैयार जरूर कर लेना इसे, ठीक है। तो फॉर्मेल्डिहाइड अमोनिया से क्रिया करके क्या बनाता है, यूरोट्रोपिन, ठीक है, हर साल पूछी जाती है, तो अच्छे से तैयार कर लेना इसे, ठीक है। अगली रिएक्शन देखो, कह रहा है एसिटल्डिहाइड को टालेन अभिकर्मक के साथ गर्म करते हैं। क्या कहा गया, एसिटल्डिहाइड जो है इसे टालेन अभिकर्मक के साथ गर्म करते हैं, ठीक है। ये भी रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। तो एसिटल्डिहाइड का फॉर्मूला क्या होता है, C H three C H O. Tollens अभिकर्मक जो होता है उसे ए जी टू ओ लिखते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, ए जी टू ओ, ठीक है। ये आपका टालेन अभिकर्मक होता है, ठीक है। तो जब एसिटल्डिहाइड की क्रिया टालेन अभिकर्मक से करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर देखो आपका सी एच थ्री सी, इतना आपको लिख देना है, सी एच थ्री सी और एक ऑक्सीजन यहाँ का, एक ऑक्सीजन यहाँ का और एक हाइड्रोजन मिलकर आपका एसिटिक अम्ल बन जाएगा। और ये जो ए जी टू है ये टू ए जी में परिवर्तित होकर ये आपका क्या हो जाएगा, रजत दर्पण। आसानी से आपका एसिटल्डिहाइड टालेन अपकर्मक से क्रिया करेगा, एसिटिक अम्ल बनाएगा और रजत दर्पण बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये होती है टालेन अपकर्मक से क्रिया। अगली रिएक्शन बहुत बार पूछी गई है ये वाली, एसीटोन की अपक्रिया के ओ एच की उपस्थिति में क्लोरोफार्म से करते हैं। तो सिंपल भैया एसीटोन का फॉर्मूला क्या होता है पता होगा आपको, C H three C O C H three. C H three C O C H three को हम लोग एसीटोन कहते हैं। सी क्या फॉर्मूला होता है, C H three C O C H three, ठीक है। अब इसे इस टाइप से भी लिख सकते हो, देखो C H three C double bond O और सी एच थ्री। अब इसकी क्रिया के ओ एच की उपस्थिति में किससे करनी, क्लोरोफार्म से। क्लोरोफार्म का फार्मूला होता है C H C L three, ठीक है। C H C L three से जब करेंगे तो होगा क्या, यहाँ से C H three C C H three आपको उसी प्रकार से लिख देना, ये जो ऑक्सीजन एक हाइड्रोजन के साथ लग जाएगा और सी सी एल थ्री आपका यहाँ पे लग जाएगा, ठीक है। तो इसका नाम जो होगा, जो बनने वाला उत्पाद है इसका नाम होगा क्लोरीटोन। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एसीटोन क्लोरोफार्म से क्रिया करता है, के ओ एच की उपस्थिति में क्लोरीटोन का निर्माण होता है।
अब अगली मोस्ट Important Reaction देखो, एसीटोन को सांद्र एच टू एस ओ फोर के साथ अभिक्रिया करते हैं, ठीक है, बहुत बार पूछी गई है। तो देखो एसीटोन का फॉर्मूला पता है आपको, सांद्र एच टू एस ओ फोर से क्रिया करनी है, आसवन करना है इसका, जिससे होगा कि आपका मेसिटिलीन बनेगा। देखो बेंजीन के ऊपर आपको तीन जगह सी एच थ्री लगा देना है और ये जो एसीटोन इस पे तीन का गुणा कर लेना है, मतलब ती-, three C S three C O C S three के अणु रहेंगे, एच टू एस ओ फोर से क्रिया होगी, मेसिटिलीन बनेगा और एच टू ओ आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है। ये रिएक्शन आपको याद कर लेनी है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पूछी जा सकती है, तो आसान भी एकदम, ठीक है। अब अगली रिएक्शन है बेंजल्डिहाइड को सांद्र एन ए ओ एच के साथ अभिक्रिया करते हैं। तो बेंजल्डिहाइड का फॉर्मूला क्या होता है, C six H five C H O. इसकी क्रिया एन ए ओ एच से करनी है, तो जब एन ए ओ एच से क्रिया होगी तो आपका C six H five C H two O H और C six H five C double O N A आपका बनता है। C six H five C H two O H का नाम बेंजिल अल्कोहल और C six H five C double O N A का नाम बेन, आपका सोडियम बेंजोएट, ठीक है। तो बेंजल्डिहाइड आपका एन ए ओ एच से क्रिया करके ये दो उत्पाद बनाता है, ठीक है। तो देख सकते हो भाई ये मोस्ट Important Reaction थी। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक जरूर कर देना और इन रिएक्शंस को बहुत ही अच्छे से तैयार भी कर लेना।